राश्ट्री महाराज अग्रिसैन जैन्ती महुत्सव पांच विदिन आयोजित निशुल्क विशाल चिकित्सा शिविर में 625 ने कराया चेक अप बारक टूबर को भी आयोजित किया जाएगा निशुल्क चिकित्सा शिविर मिलकर मनाए जा रहे राश्ट्रिय इस्तरिय जैन्ती महुत्सव के तहट आज विशाल चिकित्सा शिविर का आयोजित किया गया अगरवाल भवन सेक्टर 16 में आयोजित इस शिविर में 625 लोगों ने चेक अप कराया इसके अलावा 53 महिलाओं ने स्वास्त शिविर में करवाया सयोजक अमित जिंदल और व्रिजलाल गर्व नहीं बताया कि मेडिकल कैम्प में देख रेक कर रहे चिकित्सकों की टीम में डॉक्टर रवी गर्ग नियूरो सर्जरी डॉक्टर बोद्राज ठाकुर यूरोलोजी डॉक्टर प्राची जैन एंटी डॉक्टर राज से पूरे समाज में ये सुचना देना चाहता हूं कि जैसे अभी हमारा आज उत्सव का पांचवा दिन है और 11, 12, 13, 14, 15 आगले पांच दिनों में भी हमारे समस्तर गर्वाल समाज में इस उत्सव को मौस्तर में बदलने के लिए बहुत कारिगरम रखे हैं कल मेडिकल बच्चों और महिलाओं का एक यहां पर महंदी रिंगोली क्विज कंपिटिशन है बहुत उसा है महिलाओं ने बहुत उसा है हमारी बेहनों ने बहुत उसा है हमारी युवाओं ने और कल आप देखेंगे कि हमारे कोई युवा समाज का जिसने की किसी भी फिल्ड में अप कि सेक्टर साथ से शुरू होकर सेक्टर आठ नो तस जारा पंदरा और फिर अग्रवाल भावन में उसका विरा होगा चोदा को इंदर दुनुष में फिल्मिक अलाकारंद वारा महाराज जीवनी पर एक रुपायंतर होगा और पंदर तारिक अग्रवाल भावन में हैं अपन प्रवाल की महिलाओं द्वारा बहुत ही सुंदर सांस्कृतिक कारेकरम पंदर रदिक होने जाता है मेरा सबी से आपके मादम से नवेदा कि सर्व समाज के लोग सबी कारेकरम में भाग लें महाराज आग्रस एंजी की नितियें जो पदेश थे जो सर्व समाज के उठान के लिव देश थे उसके बारे में उनकी जानकारी इन सब कारेकरमों के मादम से युवाओं तक बच्चों तक सर्व समाज के पंचा सके जी अमीची जिस तरी किसे मेमोग्राफी जैसे टेस्ट है जो बहुत ही महंगा होता है जो लोग नहीं अफोर्ट पाते लेकिन जरुतमन वर्ग के लिए यहां पर महिलाओं के लिए आपके दोरा आउजित किया गया है सभाद वरा आउजित किया गया है पंचकला इसके बारे मतल और महांगों से टेसस निशिव चिकिता शिव में किये जा गया है महाराजा अगिसेंजनती मौस्तुब के उपलक्ष में जो मेडिकल कैम्प्स लगा जा रहे हैं आज उसका दूसरा दिन है पहला मेडिकल कैम्प हमने नो तारीक को लगाया था और आज दूसरा 11 तारीक को मेडिकल कैम्प लगा जा रहा है जैसा कि आप देख रहे हैं यहां आपर जरूरत भंग जो हमारे समाज के सदस्य हैं वह लाइने लगी हुई हैं और वो फ्री मेडिकल जो प्रामर्श है डॉक्टरों के दौरा उसका लाग उठा रहे हैं फ्री मेडिसन का जो दौई यह माटए जा रही है उसका भी लाग उठा रहे हैं जैसा कि आपने कहा महेंगे टेस्ट, यही एक हमारा उदेश्य है कि जो गत्ती, कुछ ऐसी बीमारियां जो आज समाज को घेड़ती जा रही हैं, जैसे कि कैंसर का टेस्ट है, महिलाओं के लिए बहुत जरूरी हो गया है, प्री टेस्ट है, यह पहले बता देता है कि कैंसर के बारे में, तो मैमोक्रेशी का टेस्ट, मेंली राजशी का मुद्दा नहीं है कि यह महेंगा टेस्ट है, बजार में पास जार रपे का टेस्ट है, हम निशुल कर रहे हैं, यह तो एक विशे है ही है, साथ साथ विशे यह भी है कि हम जागरू कर रहे हैं महिलाओं को, कि वो महीला बेन को पता होता है कि मुझे टेस्ट कर्वाना है बट उसके पास राशी नहीं होने की विए से वो 5000 पे नहीं होने की विए वोई से नहीं करवापाती ही ऊ utilized मुद्ध है कि हम फ्री करवा रहे हैं ताकि च Er Stacy आगे कि नहीं करवाए पार है वो भी समझ तक करवाज समाज की तरफ से फ्री करवाई जाएंगे और जो समझ समाज ने ये अवेरनेस की उसका आप महौल देख रहे हैं आज पचास जो मैमोग्रेफी हुई वो पहले धाई गंटे में ही पूरी हो गी है उसके बाद एक मिशीन की कपैस्टी है उसकी वेश से हमें रोपनी कड़ी कल भी मैमोग्रेफी टेस्ट की सुविधा रहेगी और समाज ने और जो हमारे ट्रस्ट है उन्होंने निरने लिया और भी जो दो दिन में हमारे हाँ पर मैमोग्रेफी के लिए वेदन आएंगे उनका भी हम इस माउस्वत के बाद एक अर्येजमेंट करके हमारे किसी भी ट्रस्ट में चाई वोशी शाम परिवार सारा करिका ट्रस्ट हो या चरिपली ट्रस्ट हो शाम परिवार ट्रस्ट हो सेवा ही सेवा वहाँ पर कहीं ना कहीं जो वस्ता कलबे हैं आज और कल की जो रिजिशिंग बैलनस रह जाएगी उनको फिली करा दो ताज़ा अपडेट्स और बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकास टीवी और बेल आइकन धबाना न भूलें